नमस्कार दोस्तों, dipikakakkar के शो जीतने के बाद शिल्पा शिंदे बोली, मक्खी पूरा सीजन भुनभुनाती रही। बिग बॉस सीजन 12 dipikakakkar जीत चुकी हैं। Sreesanth दूसरे नंबर पर रहे, जबकि बिहार के deepakthakur पहले ही 20 लाख रुपए लेकर फिनाले की रेस से बाहर हो चुके थे। dipikakakkar के शो जीतते ही सोशल मीडिया पर बधाइयों का सिलसिला जारी हुआ। बिग बॉस सीजन 11 की विनर शिल्पा शिंदे ने अपनी भड़ास सोशल मीडिया पर निकाली। दीपिका के जीतते ही शिल्पा शिंदे ने एक के बाद एक ट्वीट किए और dipikakakkar को खरी खोटी सुनाई। शिल्पा शिंदे ने ट्वीट किया, आजकल सभी प्रोडक्ट बनावटी आते हैं, यहाँ तक कि मक्खी मारने का भी। सुना है शो के मेकर्स ने भी मिलावटी प्रोडक्ट को प्रमोट करना शुरू कर दिया है। मक्खी पूरा सीजन भुनभुनाती रही, आखिर में मक्खी जीत गई, इसलिए ट्रॉफी भी ब्रेक हो गई। शिल्पा यही नहीं रुकी, उन्होंने इसके बाद एक और ट्वीट किया, दीपिका को पता चलेगा इतना रोने के बाद भी शो फ्लॉप रहा, बेचारी कोई बात नहीं, खिलौना पकड़ा दिया। शो के दौरान भी जब शिल्पा शिंदे घर वालों से मिलने आई थी तो उन्होंने Sreesanth को सपोर्ट किया था। dipikakakkar के शो जीतने के बाद शिल्पा लगातार ट्वीट करके दीपिका को निशाना साध रही हैं। शो के दौरान भी जब शिल्पा दीपिका bigg boss 12 के कुछ गिने चुने कंटेस्टेंट से आ, मिली थी या फिर जब उनको उसमें रही थी बिग बॉस 12 के घर में, तो उन्होंने पूरे शो के दौरान कभी भी चीप लैंग्वेज या फिर बुरे व्यवहार का हिस्सा नहीं बनी और कभी ना इस्तेमाल किया। उन्होंने शो के दौरान अपनी पॉजिटिव पर्सनालिटी का भी ध्यान रखा और सबको अपनी ओर आकर्षित किया। घर वालों से मिलने जब भी मतलब आई थी या फिर उनसे उन्होंने Sreesanth को सपोर्ट किया। dipikakakkar के शो जीतने के बाद शिल्पा लगातार ट्वीट कर कर दीपिका पर निशाना साध रही हैं, जबकि दीपिका ने बिग बॉस का पूरा गेम पूरे आत्मसम्मान के साथ खेला और ऐसा उनके सपोर्टर्स भी कहते हैं। बिग बॉस के घर में जब तक यानी कि दीपिका रही, वे अपने विश्वास और विचारों पर टिकी रही। Sreesanth के साथ बिग बॉस के घर में दीपिका की बॉन्डिंग काफी ज्यादा अच्छी दिखी। जब सभी लोगों को अनूप जलोटा और जसलीन मथारू का ड्रामा रिलेशनशिप से उम्मीद थी, तब Sreesanth और दीपिका के भाई-बहन वाले रिलेशनशिप ने फैंस का शो में एक नया एंगल दिया। दीपिका के पिछले शो ससुराल सिमर का एक समय में बहुत ही ज्यादा उनकी स्ट्रांग फैन फॉलोइंग बन गई थी। इस फैन फॉलोइंग का उन्होंने बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया और कहीं ना कहीं इसकी मदद से वो शो को जीत गई। दीपिका बिग बॉस 12 के उन गिने चुने कंटेस्टेंट में से एक रही जिन्होंने पूरे शो के दौरान कभी भी गलत तरह का व्यवहार नहीं किया और कभी भी गाली गलोच नहीं की। उन्होंने पूरे शो को अच्छे तरीके से खेला और कहीं ना कहीं इसकी वजह से भी वो सबकी फेवरेट रही और कहीं ना कहीं उनके हाथ ट्रॉफी लग गई। लेकिन जब से उनको ट्रॉफी मिली है, बहुत सारे आरोप उन पर लगाए जा रहे हैं। उनको ये बोला जा रहा है कि ये ट्रॉफी उनके हिस्से की नहीं है, ये ट्रॉफी Sreesanth को या फिर किसी और कंटेस्टेंट को मिलनी चाहिए थी और ये जो जीत हुई है ये एक फिक्सिंग जीत है। तो ऐसे बहुत सारे आरोप लगाए जा रहे हैं dipikakakkar पर। अगर आपकी भी यही राय है या फिर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। Thank you so much, keep watching Todez for more videos. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।